दोस्तों, मेरी और भी video देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास।
Namskar dosto, main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज भी मैं बात करने वाला हूं twitter के बारे में, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से अपने twitter account में टू स्टेप verification के कोड को लगा सकते हैं। यानी दोस्तों, आप किस तरह से अपने twitter account में two factor authentication के ऑप्शन को इनेबल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपके लिए आपका twitter account बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपने उसमें अच्छा अच्छा कंटेंट डाला है जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसे आप नहीं खोना चाहते हैं, तो दोस्तों आप अपने twitter account में two factor authentication की सेटिंग को इनेबल करके रख लीजिए। दोस्तों, इससे क्या होगा कि यदि आपके twitter account को कोई हैक करना चाहता है तो उसे वह आसानी से हैक नहीं कर पाएगा। अब दोस्तों, यदि आप नहीं जानते हैं कि हम किस तरह से अपने twitter account में टू स्टेप verification के कोड को लगा सकते हैं, यानी हम किस तरह से अपने twitter account में two factor authentication की सेटिंग को इनेबल कर सकते हैं, तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ इस video के अंत तक। आज मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर न करते हुए जानते हैं कि हम किस तरह से अपने twitter account में टू स्टेप verification की सेटिंग को इनेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। तो चलिए दोस्तों चलते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि हम किस तरह से अपने twitter account में two factor authentication की सेटिंग को इनेबल कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, अपने twitter ऐप में आ जाना है। दोस्तों, twitter ऐप में आने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर यहाँ पर थ्री लाइन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दिखाई दे रही होंगी आपको थ्री लाइन मेन्यू बार, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों, सेटिंग्स एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों, अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको इस पर क्लिक करना है two factor authentication की सेटिंग को इनेबल करने के लिए। दोस्तों, यदि आप अपने twitter account में two factor authentication की सेटिंग को इनेबल करना चाहते हैं तो उससे पहले दोस्तों आपको अपने twitter account में एक ईमेल आईडी को ऐड कर लेना है। दोस्तों, यदि आप अपने twitter account में ईमेल आईडी को ऐड नहीं करते हैं तो आपके twitter account पर two factor authentication की सेटिंग इनेबल नहीं होगी। तो दोस्तों, यदि आपने अपने twitter account में ईमेल आईडी ऐड नहीं की हुई है तो आप ईमेल आईडी ऐड कर लें। दोस्तों, ये मैंने पहले से ही ऐड की हुई है, आप ऐड कर लें। मैं आपको बता देता हूं कि आप किस तरह से अपने twitter account में ईमेल आईडी को ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, ईमेल आईडी ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर ईमेल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों मैंने ईमेल आईडी ऐड की हुई है तो इसलिए ये ईमेल आईडी लिखी हुई आ रही है। यदि आपने ईमेल आईडी ऐड नहीं की हुई है तो यहाँ पर ऐड का ऑप्शन दिखाई देगा आपको, आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने twitter account का पासवर्ड इसमें डाल देना है। दोस्तों पासवर्ड डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज खुलकर आपके सामने आ जाएगा, जिसमें आपको अपनी एक ईमेल आईडी डाल देनी है। दोस्तों ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ नीचे लिखा हुआ दिखाई देगा let people who have your email address find and contact with you on Twitter. दोस्तों यदि आप अपने जो आपके फ्रेंड हैं twitter पर या जितने भी आपके फ्रेंड बनेंगे उनको अपनी ईमेल आईडी दिखाना चाहते हैं तो आपको इस पर सही के निशान पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यदि आप नहीं दिखाना चाहते हैं अपनी ईमेल आईडी तो आपको इसे ऐसे ही रहने देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपकी ईमेल आईडी पर एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, जो कोड आपको इसमें डाल देना है। ये देखिए दोस्तों इस तरह से आपके पास भी एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, जैसे मेरे पास आया है। आपको इस वेरिफिकेशन कोड को अपने twitter account में डाल देना है। दोस्तों वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद आपको वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके twitter account में जीमेल आईडी ऐड हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों यदि आप अपने twitter account में two factor authentication की सेटिंग को इनेबल करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको two factor authentication के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, एक तो टेक्स्ट मैसेज दिखाई देगा, ऑथेंटिकेशन ऐप दिखाई देगा और सिक्योरिटी की दिखाई देगा। दोस्तों यदि आप इन तीनों में से किसी भी तरह से अपने twitter account में two factor authentication का मैसेज पाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, उसी को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं टेक्स्ट मैसेज में पाना चाहता हूं तो मैं इस पर क्लिक करूंगा, यानी इसे सेलेक्ट करूंगा। दोस्तों जैसे ही आप इनमें से एक ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने खुलकर आ जाएगा। इसमें आपको गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देना है, जो आपने अपना पासवर्ड लगाया हुआ है अपने twitter account में। उसके बाद आपको वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सेंड कोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप सेंड कोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो इसमें नंबर दिया हुआ है उस नंबर पर आपके पास एक कोड आएगा, जो कोड आपको इसमें डाल देना है। ये देखिए दोस्तों इस तरह से आपके पास एक कोड आएगा, आपको इसमें डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके twitter account में two factor authentication की सेटिंग इनेबल हो जाएगी। दोस्तों इस तरह से आपके पास एक बैकअप कोड आएगा, आपको इसे सेव करके रख लेना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है।
और इसे सेव करके अपने मोबाइल की गैलरी में रख लेना है। ये आपके काम आएगी जब भी आप बैकअप लेना चाहेंगे अपने टू स्टेप वेरिफिकेशन कोड का, यदि आप भूल जाते हैं तो। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली गो इट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप गो इट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके twitter account में two factor authentication की सेटिंग इनेबल हो जाएगी। अब दोस्तों यदि आपकी बिना मर्जी के कोई आपके twitter account को लॉगिन करना चाहेगा अपने मोबाइल में तो दोस्तों वह लॉगिन नहीं कर पाएगा बिना two factor authentication code के। तो दोस्तों यदि आपके लिए आपका twitter account बहुत ही महत्वपूर्ण है तो आप इसी तरह से अपने twitter account में two factor authentication की सेटिंग को इनेबल कर सकते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये video पसंद आई होगी। दोस्तों Video पसंद आई हो तो Video को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये Video कैसी लगी। और दोस्तों ऐसी ऐसी और भी Video देखने के लिए इस चैनल को लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली Video की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। धन्यवाद।